हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि अपने mobile में umang app के जरिए हम अपने ration card में ration card का डिटेल कैसे देखते हैं वो जानेंगे। और उसके अलावा हम अपने पिछले छः महीने में हमने क्या-क्या परचेस किया, क्या-क्या खरीदा वो कैसे देखते हैं वो जानेंगे। तो प्लीज़ वीडियो को शुरू से एंड तक देखिए ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि चैनल पर आप पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने mobile में umang app ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको इस तरह का ऐप देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आपको नीचे स्क्रॉल करना है। यहाँ पर आप देख सकते हो कैटेगरीज। तो यहाँ पर आपको सभी प्रकार की कैटेगरीज देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पे आपको ration card पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो one nation one ration card, तो आपको उस पर क्लिक करना है। बाद में यहाँ पर आपको व्यू ration card detail पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको अपना ration card नंबर टाइप करना है। Ration card नंबर टाइप करने के बाद यहाँ पर आपको चेक डिटेल्स पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको सभी डिटेल यहाँ पर देखने को मिलेगी। यहाँ पे आपको स्टेट और डिस्ट्रिक्ट देखने को मिलेगा, नेम सबका देखने को मिलेगा और जितने नेम है वो देखने को मिलेगा और उस नेम का क्या-क्या रिलेशन है वो यहाँ पर रिलेशनशिप भी देखने को मिलेगी। यहाँ पर इस तरह का सभी के नेम और नंबर देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप देख सकते हो इस तरह का आपको देखने को मिल जाएगा। बाद में यहाँ पे आपको नीचे बैक का ऑप्शन देखने को मिलता है, उस पर आपको क्लिक करें और यहाँ पर आपको view last six month purchase detail, उस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको अपना ration card नंबर टाइप कर देना है। Ration card नंबर टाइप करने के बाद यहाँ पर आपको चेक्स डिटेल पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो स्कीम नेम देखने सकते हो, स्टेट देख सकते हो। यहाँ पर आप कितना परचेस किया है राइस, यहाँ पे आप देख सकते हो टेन के जी है। और यहाँ पे आप वीट कितना परचेस किया है वो भी देख सकते हो। और सभी डिटेल्स यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी कि क्या क्या आपने परचेस किया है, कितना परचेस किया है। वो लास्ट सिक्स मंथ का आप यहाँ पर आप देख सकते हो। तो दोस्तों इसी तरह से आप अपना ration card से अपना क्या क्या परचेस किया वो देख सकते हो और अपना कार्ड डिटेल देख सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए हो तो लाइक और शेयर कर दीजिए और चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, क्योंकि मैं हमेशा इसी तरह के वीडियो लाता रहता हूँ। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली जानकारी वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।